किंद्री मंत्री अरुन जेटली ने अपने फेस्बुक पोस्ट से विपक्ष के जूट की हवा निकाल दी है 21 मार्च को अपने फेस्बुक पोस्ट में जेटली ने लिखा कि एक दिन में हिंदू आतंक, गोध्रा कांड और नीरव मोधी जैसे कॉंग्रेस के तीन फर्जी अभ्यान की हवा निकल गई अपने फेस्बुक पोस्ट में जेटली ने लिखा मैं कई बार इस बात का जिक्र कर चुका हूँ कि सच और जूट के बीच मूल भूत अंतर ये होता है कि सचाई हमेशा एक साथ रहती है जबकि जूट अलग-अलग हो जाता है हर फर्जी अभ्यान एक समय के बाद खुद का ही विरोधी हो जाता है और अंततह सचाई सामने आ जाती है चाहे वो चुनावी परिणाम हो या फिर न्यायक व्यवस्था का कोई फैसला ही क्यों न हो हिंदू आतंक का शातिर सिध्धान्त हिंदू आतंक का शातिर सिध्धान्त यूपी के शासनकाल में गढ़ा गया और इसे बढ़ाने का काम उस वक्त के मंत्रियों और नेताव ने किया ये सिध्धान्त जिहादी आतंकवाद से ध्यान हटाने के लिए गढ़ा गया और अपनाया गया था ये साजर शातंगवाद पर भारत के उदार प्रवृत्ती वाले बहुसंख्यक लोगों को एक बुरा नाम देने के लिए रची गई थी हिंदू सभी को अपने सम्तुल्य समझते हैं अपने ब्लॉग में दोहजर दो के गोधरा में साबरमती एक्सप्रेस में आगजनी का जिक्र करते हुए वित्तमंतरी अरुण जेटली ने लिखा साल दोहजर दो में गोधरा में साबरमती एक्सप्रेस में आगपूरे राज़े में सामाजिक और सामप्रदाइक सद्भाव को तनाव में बदलने के लिए लगाई गई थी इस केस के आरोपियों को पहचान लिया गया था और उनके खिलाब कई सबूत भी मौजूद थे इन पर चार्जशीट हुई और इनकी जमानत की अर्जी को सुप्रीम कोट तक ने खारिच कर दिया वही इस मामले में UPA सरकार ने सबसे गयर जमेदाराना खृत्ति किया और उस वक्त रेल मंत्री रहे लालू यादव ने इस मामले में बिना भारत के चीफ चस्टिस सुप्रीम कोट के पूर्व जस्टिस, सुप्रीम कोट के जज श्री युएन बेनरजी से बिना परामर्श लिये रेलवे आयुक्त को इस मामले की जाच के लिए चुल लिया एक रिपोर्ट पेश की गई थी जिसमें लिखा गया था कि आग उस डिब्बे के अंदर लगी थी जहां हिंदू तीर्थ यात्री मौजूद थे एक दिन पहले ही कोट ने सभी सबूतों को खारिच करते हुए एक और आरोपी को दोशी ठहरा दिया अपने ब्लॉग में वित्तमंत्री अरुन जेटली ने आगे नीरव मोदी की गिरफतारी के बारे में लिखा और यूपीय सरकार पर निशाना साधा जेटली ने लिखा नीरव मोदी ने 2011 में सारवजनिक शेत्र के बैंकों को धोका देना शुरू किया था वर्तमान सरकार के तहट बैंकों और जांच एजनसियों ने उसकी संपत्यों को कुर्क किया है और उसकी नीलामी की जा रही है उसके खिलाफ आपराधिक मुकदमा दायर किया गया है ये हमारे जाच एजन्सियों का ही कमाल है कि हम उसका पीछा करते हुए उस तक पहुँच गए हमारे अनुरोथ पर उसे अब गिरफतार कर लिया गया है और जमानत भी नहीं दी गई है आगे कॉंग्रेस पर हमला करते हुए जेटली ने लिखा केवल नकली मुद्दों पर भरोसा करने में एक अंतर नहित खत्रा है वो तूट गए और गिर गए है जैसे कि ये तीन नकली मुद्दे हुए मुझे अमीद है कि नकली अभ्यान के निर्माता कुछ सबक सीखेंगे गरतलब है कि कॉंग्रेस इन तीनों मुद्दों पर बीजेपी को घेरती रहती थी लेकिन एनाईये कोच द्वारा सीमानन के बरी होने गोधरा ट्रेन कांड में एक आरोपी को दोशी ठेराने और निर्म मोदी की गिरफतारी से कॉंग्रेस के इन जूटे अभ्यानों की हवा निकल गई है